लौक अप दो के संभावित कंटेस्टेंस को लेकर चर्चाएं शुरू हो चुकी हैं। कई टॉप सेलिब्रिटी यहां आने को लेकर सुर्खियां बटो रहे हैं। हालां की अभी तक किसी की ओफिशिल पुष्टी नहीं हो सकी है। ऐसी अफवाहे थी कि पारस छाबडा भी इस बार लौक अप में बंध होंगे लेकिन लगता है कि ऐसा नहीं हो रहा है। बिग बॉस 13 का हिस्सा रहे पारस शो के सबसे मजबूत कंटेस्टेंट में से थे। टेली चक्कर की रिपोर्ट के अनुसार पारस छाबडा ने लौक अप 2 के इस ओफर को अस्विकार कर दिय है क्योंकि उनके पास एक वेब सीरीज पाइपलाइन में है। रिपोर्ट में कहा गया है कि उन्हें एकता कपूर के शो की पेशकश की गई थी और मोटी रकम भी दी जा रही थी। लेकिन अपनी पुरानी कमिटमेंट्स के कारण वह शो के लिए तीन से चार महीने नहीं द पाइंगे